सी लैंग्वेज में फ़ाइल हैंडलिंग को कहा जाता है टफ, जो ये बहुत टफ लैंग्वेज है और ऊपर से फ़ाइल हैंडलिंग है तब तो ये और ज़्यादा टफ हो जाता है। तो जनरली देखते हैं इंजीनियरिंग का जो स्टूडेंट है वो फ़ाइल हैंडलिंग को ये दिमाग में रख करके करता है, जो फ़ाइल हैंडलिंग से हम लोग को क्वेश्चन नहीं करना है क्योंकि ये सबसे टफ है। लेकिन अगर इसको हम स्टेप बाय स्टेप करें तो फ़ाइल हैंडलिंग सबसे आसान टॉपिक होगा। शर्त यह है जो स्टेप बाय स्टेप करें और जंप नहीं करें। होता है कभी कभी जो हम लोग डायरेक्ट लास्ट वाला टॉपिक पकड़ते हैं और लास्ट वाला टॉपिक पकड़ने के चक्कर में हम लोग तो लास्ट वाला तो हो नहीं पाता है और जो प्रीवियस वाला है वो भी हम लोग नहीं कर पाते हैं। तो हम लोग फ़ाइल हैंडलिंग in c कर रहे हैं, सी लैंग्वेज में फ़ाइल हैंडलिंग एकदम स्टेप बाय स्टेप, एकदम सबसे सिंपल प्रोग्राम है। हम एक फ़ाइल बनाना चाहते हैं सी लैंग्वेज में, तो आखिर फ़ाइल को बनाएंगे कैसे? फ़ाइल बनाते हैं दो काम करने के लिए, या तो हमको उस फाइल में लिखना है या अगर हम कुछ पहले से लिखे हुए हैं तो उसको हमको पढ़ना है। तो लिखेंगे या पढ़ेंगे वो कैसे? पहले तो फाइल बनाएंगे तब ना। तो पहले एक एकदम सिंपल सा प्रोग्राम बनाते हैं, how to create file in C language. ठीक है, तो जैसे हम वॉइड मेन लिखे और इसके बाद हम लोग यहाँ पर में एक फाइल पॉइंटर बनाना पड़ता है। और एक चीज़ ध्यान रखना है, C language, C plus plus, ये सब जावा वगैरह कहता है केस सेंसिटिव है और जनरली हम लोग देखते हैं जो लोअर केस में ही लिखते हैं। एक यही प्लेस है जहाँ पर में हमको कैपिटल में लिखना है, तो ये एक फाइल पॉइंटर हमको यहाँ बनाना होगा। सपोज करिए फाइल पॉइंटर हम बनाए पी नाम का, ठीक है। अब इसको हमको कनेक्ट करना है हम जो फाइल बनाना चाहते हैं उससे। बहुत सिंपल है, हम लोग लिखेंगे f equal to f open, यहाँ पर में एफ ओपन लिखना पड़ता है, ब्रैकेट खोले और जो भी फाइल बनाना चाहते हैं, सपोज करिए हम फाइल बनाना चाहते हैं राज, तो एक राज नाम का फाइल हम बनाना चाहते हैं तो वो लिख लिए। अब सवाल उठ रहा है जो हम ये फाइल क्यों बनाना चाह रहे हैं, ये होता है जो आखिर पर्पस क्या है, क्यों बनाना चाह रहे हैं। तो हम जो ये फाइल बनाना चाहते हैं क्योंकि हमको उसमें लिखना है, तो ये आपको बताना पड़ेगा। लिखना है कैसे, तो यहाँ कॉमा डालेंगे और डबल कोट्स में डब्लू लिख देंगे। डब्लू स्टैंड्स फॉर राइट। तो इसका मतलब हुआ जो आप एक राज नाम का फाइल बनाना चाहते हैं जो कि जिसके अंदर में आपको लिखना है। तो यहाँ जो ये हम राज लिखे हैं ये हमारा फाइल का नाम हो गया, और W जो हुआ ये बता रहा है कि किस पर्पस से आप राइट कर रहे हैं, खोल रहे हैं। तो W stand for right. और ये P जो हमारा पॉइंटर बना तो ये फाइल पॉइंटर हुआ P, जिसको कि हम कनेक्ट कर दिए हैं इससे। देखिए कितना सिंपल प्रोग्राम बनाया है, बस हो गया, इतना ही हम लोग लिखेंगे और ये कंप्लीट हो गया एक प्रोग्राम। अगर इसमें एरर होगा तो ये एरर शो करेगा, और अगर इसमें एरर नहीं होगा तब एकदम सिंपल सा क्या होगा, एक राज नाम का फाइल बन जाएगा। ठीक है, तो और तो इसमें कुछ प्रिंट वगैरह करने का लिखे नहीं है। तो अगर हम इस प्रोग्राम को रन करेंगे तो दो बात होगा, या तो ये रन करेगा अगर सब कुछ सही रहेगा तो, ठीक है, और अगर सब कुछ सही नहीं रहा तब तो एरर आएगा, तो एरर जो आएगा वो दिखेगा। तो हम लोग इसको रन करते हैं। ठीक है, तो अगर एरर होगा तो एरर शो करेगा, नहीं होगा तो रन करेगा। रन करेगा तो कोई भी आउटपुट नहीं आएगा क्योंकि यहाँ प्रिंटफ वगैरह हम लिखे ही नहीं हैं। तो इसको रन किया जाए, देखिए रन करते हैं और ये देखिए हम रन किए और कुछ भी नहीं हुआ। ठीक है, इसका मतलब इसमें कोई एरर नहीं है। थोड़ा सा सिंपल कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है क्योंकि रन किए तो कुछ पता ही नहीं चला। तो एक गेट सी एच हम डाल देते हैं जो कि स्क्रीन को फ्रीज करेगा। अब हम इसको देखिए रन कर रहे हैं, तो ये रन करने के लिए जाएगा। अब होगा क्या, रन करने के लिए जाएगा, एक राज नाम का फाइल बनेगा और राज नाम का फाइल बनेगा, उसमें तो हम कुछ किए नहीं, कुछ तो उसके अंदर में हम किए नहीं, केवल राज नाम का फाइल बना और हम वापस आ गए। ठीक है, देखिए ये रन कर रहे हैं, ये देखिए रन किए, फाइल क्रिएटेड सक्सेसफुली। ये तो ये पहले वाला का कोई मैसेज है, इससे पहले एक प्रोग्राम हम बनाए थे, उसका कंफ्यूजन में मत आइएगा। ये जो फाइल क्रिएटेड सक्सेसफुली ये पहले वाला है। तो इसके लिए हम एक काम करते हैं, पहले स्क्रीन को क्लियर कर देते हैं। ये देखिए स्क्रीन को क्लियर कर दिया। अब इस प्रोग्राम को रन करेंगे तो एक पॉइंटर बना P, file pointer, screen clear हुआ और उसके बाद वो जो पॉइंटर बनाए हैं उसको राज नाम का फाइल से कनेक्ट किए। क्यों कनेक्ट किए हैं? राइट करने के लिए। और उसके बाद जब इसको रन करेंगे तो ये जाएगा वहाँ कमांड प्रॉम्प्ट पर में रन होगा। ये देखिए रन हुआ और यहाँ कंप्यूटर का स्क्रीन पर मैं कुछ भी शो नहीं कर रहा है। ये कुछ भी शो इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि हम तो कुछ प्रिंट वगैरह लिखे नहीं थे। तो केवल ये प्रोग्राम क्या किया, एक सिंपल सा एक फाइल बनाया जिसका नाम है राज, और वो क्यों बनाया, राइट करने के लिए। ठीक है, तो आज हम लोग इतना ही सीखे हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग सीखेंगे जो आखिर फाइल तो बना लिए, अब फाइल बना तो लिए, अब ये बना कि नहीं बना, आखिर इसका प्रूफ क्या है।
तो प्रूफ हम लोग जानेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो फाइल तो बन गया, क्या प्रूफ है जो फाइल बन गया, ठीक है। बाय।